हेलो दोस्तों, वेलकम माय चैनल. आज की वीडियो में हम बात करेंगे ड्राफ्टमैन की, जो कि एग्ज़ाम हुआ था 30 जनवरी को 2023 को। इन लोगों के लिए रिजल्ट घोषित कर दिया गया है, जो कि रिटन एग्ज़ाम का रिजल्ट है। देख लेते हैं, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि किस भर्ती की ये रिजल्ट घोषित किया है बीआरओ ने और कितनी पोस्ट थी, क्या कट ऑफ रही है और कब इन लोगों को एग्ज़ाम फिजिकल के लिए जाना होगा और कितने कैंडिडेट को कॉल किया है फिजिकल के लिए और डॉक्यूमेंटेशन के लिए। ओके, चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे, आप लोग पहले देख रहे होंगे जैसा कि स्क्रीन पर लिखा हुआ list of provisionally short listed candidate for physical efficiency test and draftsman against advertisement number zero तीन दो हज़ार बाईस। ओके, ये एडवर्टाइजमेंट नंबर था जीरो तीन दो हज़ार बाईस के। टोटल वैकेंसी थी सिक्सटीन। पोस्ट आपकी है ड्राफ्टमैन के लिए और कैटेगरी इसमें U R S T O B C और ई डब्ल्यू एस के लिए इसमें वैकेंसी थी। ओके, अब देखेंगे इसका एग्ज़ाम कब हुआ था। एग्ज़ाम हुआ था तीस जनवरी 2023 को, जो कि B R O school centre Pune में हुआ था एग्ज़ाम इसका। अब कुछ पॉइंट दे रखे हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यानपूर्वक आप लोग पढ़ेंगे और समझेंगे और वीडियो को पूरा देखेंगे, स्किप करके नहीं देखेंगे, नहीं तो आप लोगों को हानि हो सकती है। ठीक है, क्योंकि कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो कि आप लोगों के लिए काफ़ी ज़रूरी हैं। ठीक है, सबसे पहले मैं आप लोगों से एक बात की रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, जो भाई मेरे चैनल पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलता रहे। ओके, स्टार्ट करते हैं। पॉइंट नंबर वन को देखेंगे। पॉइंट नंबर वन में बताया गया है कि जो ड्राफ्टमैन की पोस्ट है इसका रिटन एग्ज़ाम तीस जनवरी को बीआरओ ने पूरा पूना बीआरओ स्कूल सेंटर पे करवाया था। ठीक है, सेकंड पॉइंट में बात करें तो इसमें बताया गया है जो कैंडिडेट इसमें शॉर्ट लिस्टेड किए गए हैं रिटन एग्जाम के बेस्ड पे फाइनल लिस्ट इसकी बनी हुई है और ये कोई फाइनल लिस्ट डिक्लेयर नहीं है। फाइनल लिस्ट बनेगी आपकी फिजिकल और ट्रेड टेस्ट के बाद, जो भी नंबर होंगे नंबर ऑफ पोस्ट के हिसाब से आपकी फाइनल लिस्ट बनेगी। ठीक है, ये आपकी जो कट ऑफ लगी है रिटन एग्जाम के बेस पे लगी है। ठीक है, थर्ड पॉइंट की बात करेंगे तो उसमें दे रखा है कि cut off percentage of the written exam marks for which candidate have been provisionally short listed for further recruitment process as under the name in list below as per alphabetics order. Okay, इसमें बताया जो आपकी जो कट ऑफ लगी हुई है रिटन एग्जाम के बेस पर लगी है, ये आगे की प्रोसेस के लिए आपको प्रमोट करती है, ना कि आपको फाइनल सिलेक्शन के लिए प्रमोट करती है। आपको ये रिटन एग्जाम नेक्स्ट जो प्रोसेस है जैसे पीएचडी और ट्रेड टेस्ट, उसके लिए आपको प्रमोट करती है, उसके लिए आपको शॉर्ट लिस्टेड किया गया है, ठीक है। अब देख लेंगे यहाँ पे बात करेंगे यूआर कैटेगरी की, जो कि 63% गई है। वहीं बात करेंगे एसटी की, जो कि लिस्ट में सबसे कम गई है, 43% पे गई है। वहीं बात करेंगे ओबीसी कैटेगरी, कैटेगरी की, जहाँ 63% गई है और ईडब्ल्यूएस की 62% गई है। मोस्टली हम तीनों अगर, अ, कैटेगरी को देखते हैं, यूआर, ओबीसी और ई, ईडब्ल्यूएस का, मोस्टली समथिंग, अ, बराबरी, अ, बराबर परसेंटेज है, पॉइंट, अ, वन परसेंट का अंदर है ईडब्ल्यूएस में और ओ बी, अ, उसमें, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है, पॉइंट नंबर, पॉइंट नंबर 4 को ध्यान से पढ़ेंगे, उसमें क्या दे रखा है। Call letter to attend physical efficiency test of short listed candidates in written examination will be sent through registered post on the address given in the application form and on email given at the time of written exam. It is requested to be in touch with the local post office. In case of non-receipt of call letter, the printout of his notice may be taken as authorities to report for the test. Okay, इसमें बोला है कि आप लोग जो शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट हैं उन लोगों के, आ, जो, आ, जो शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट हैं उन लोगों के लिए, आ, कॉल लेटर यहाँ से सेंड कर दिए गए हैं और उनके जो उन लोगों ने रिटन एग्जाम के टाइम पे अपना पोस्ट ऑफिस, अ, एड्रेस दिए रखा था या फॉर्म फिल करते समय एड्रेस दे रखा था, उसी पोस्ट ऑफिस में भेज दिया गया है। आप लोग अपने पोस्ट ऑफिस से टच में रहें, उनके कनेक्ट में रहें, उनसे पूछते रहें, बार-बार विजिट करते रहें, ठीक है। और, और फिर उन्हें एक दूसरा एजम्पशन में दे रखा है, यदि किसी टाइम किसी, आ, केस में आपका कॉल लेटर अगर आप तक नहीं पहुंचता है तो आप लोग क्या करें, उसमें आप लोगों को करना है कि जिस इस जो नोटिस अभी उनने डाला है, ये यानी कि रिजल्ट घोषित किया है, इस पेज पे जिस पेज पे आपका नाम है उसका प्रिंट आउट निकलवा लें और आप लोग अपना एग्ज़ाम दे सकते हैं, ठीक है। तो बात करेंगे पॉइंट नंबर 5 की, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसमें है आपका the physical efficiency test which the qualifying in nature will be held at VRO school and centre. Provisionally shortlisted candidates are advised to report VRO school and center on twenty-third, 23 March 2023 at 9 hours. The finals merit list will be comes to comes in final merit list. They will be sorry. The final merit list will be de- declared after com- completion, uh, of physical efficiency test based on the marks of written examination. Those candidates come in the final merit list, they will undergo primary medical examination.
Simultaneously as the brief at the time of written examination. Okay, इसमें बताया गया है कि जो भाई अभी क्वालिफाई, ये जो आपका फिजिकल और ट्रेड टेस्ट होने वाला है, फिजिकल जो टेस्ट है आपका calling nature of qualify nature का होने वाला है, जो कि आपका तेईस मार्च को होने वाला है। तेईस मार्च को आपका Poona centre B R O school and centre पर होने वाला है, ठीक है। आपकी जो फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी वो आपकी ट्रेड फिजिकल और ट्रेड टेस्ट होने के बाद बनेगी, जो कि final merit list written exam के बेस्ड पे ही बनेगी, ठीक है। और अभी जो फिजिकल के लिए पास हो जाएंगे फिजिकल में, वो एग्जामिनेशन के लिए भेजे जाएंगे लड़के, ठीक है। उसके बाद आपकी फाइनल मेरिट मेरिट लिस्ट लग जाएगी, ठीक है। All candidates are request to come along with the complete original document, ठीक है। और इसमें बता रखा है कि सिक्स में सभी कैंडिडेट अपने जो रिक्वायरमेंट जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है उनके साथ आएँ, और वो आप लोगों के जो कॉल लेटर आएंगे उसके साथ मेंशन होगा कि कौन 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 से डॉक्यूमेंट लेके जाना है, उसमें सब कुछ मेंशन होगा। अगर किसी भाई को कोई दिक्कत आ रही है किसी डॉक्यूमेंट के रिलेटेड तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं, आप लोगों को वो डॉक्यूमेंट प्रोवाइड करा दिया जाएगा, आपकी हर तरह से मदद की जाएगी। ओके, नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे, पॉइंट नंबर सेवन में देख लेंगे। ये पॉइंट नंबर बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। इसमें दे रखा है कि सभी कैंडिडेट अगर टाइम से नहीं पहुंचते हैं या यदि एब्सेंट होते हैं तो उन्हें आगे कोई चांस नहीं दिया जाएगा, और ना ही वो कहीं क्लेम कर सकते हैं आगे कि मैं एब्सेंट था, ये ये प्रॉब्लम थी, वो प्रॉब्लम, ऐसा कुछ नहीं चलने वाला। आप लोग टाइम से पहुंचना चाहिए, टाइम से आप अपनी रिपोर्टिंग दे दें, ठीक है। अब यहाँ पे नाम देख लेंगे। पहले तो सबसे पहले मेरी तरफ से जिन भाइयों का नाम आया लिस्ट में उन्हें सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत बधाई। अब देख लेंगे कितने कैंडिडेट को इन लोगों ने बुलाया है। आप लोगों को पहले ही मैं बता सक बता चुका हूँ कि पोस्ट ऑफ पोस्ट कितनी है, इसमें पोस्ट है सिक्सटीन। ओके, यहाँ पे कैंडिडेट बुलाए इनने ट्वेंटी एट, ठीक है। और इनने बताया है कि इससे नीचे जो कैंडिडेट थे वो क्वालिफाई नहीं कर पाए रिटन एग्जाम को, जो मेरिट लिस्ट लगी उसे क्वालिफाई नहीं कर सके, ठीक है। तो आप लोग वीडियो देखें देखें पूरा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे और भी भाइयों को पता चल जाए जो अपना रिजल्ट देख सकें। और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि मेरे द्वारा आप लोगों को जो जानकारी दी जाती कैसी लगी। ओके, वीडियो पूरा देखें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय हिंद भाइयों।